बेटा दिवाली आने वाली है तुमको कुछ इसमें से लेना हो तो अब बताओ ये घर सजाने के लिए पौधे हैं कुछ गमले सहित पौधे हैं मीना मैम आप आप यहां कैसे और आप ये पौधे क्यों बेच लए हो अरे बेटा मैं पहचान नहीं बारी हूँ ध्यान नहीं आ रहा है थोड़ा मैम आपने मुझे पहचाना नहीं मैं थर्ड सेमेस्टर में थी मेरे बॉइकट थे और आप मुझे हमेशे लड़का लड़का बोलके चड़ाया करते थे और आप हमको कैमेस्ट्री पढ़ाया करती थी आप भूल गए क्या अच्छा बॉइकट वाली निधी अरे अब याद आया मुझे जी मैम सही पहचाना आपने आईये आप अंदर आईये पानी दन्नबाद बेटे कैसी ही मैम आप देख हो बेटे कितने दिन बाद मिली मैम आप लेकी पैम मुझे एक बास समझ नहीं आ रही है आप ये पौदे क्यों बेच रहे हो बेटा मैं रेटायर हो गई हूँ मेरे पास समय रहता है तो टाइम पास के लिए मैं ये काम कर लेती हूँ मैम आपकी तो पैंशन भी आती होगी तो फिर आप ये सब क्यों कर रहे है मुझे समझ में नहीं आ रहे है कुछ बात हो तो आप मुझे बता दिजी नहीं नहीं अरे ऐसी कोई बात नहीं बस time pass के लिए कर रही हूँ मैं आपके तो दो बेटे भी हैं ना मतलब वो आपको allow कर देते हैं ये सब काम करने के लिए वो तो बेटा अब मैं चलती हूँ बेटे प्लीज रुखिये आप, अगर कोई बात हो, तो आप मुझे बता दीजे, मुझे लग रहा है कि आप बहुत परेशानी बेटा, तुम बच्चों के बारे में पूछ रही थी न, अब वो बच्चे कहां रहे, वो तो बड़े हो गए हैं बेटा, बच्चों को बड़ा करने में पेरेंट्स कितनी तकलीब देखते हैं, हर्स परेशानिया सहते हैं, फिर भी अपने बच्चों का सुख देखते हैं कि उनको किसमें अच्छा लगेगा, लेकिन जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, तो पेरेंट्स को भूल जाते हैं, और कमाने लगते हैं, तो उनको अपने पैरेंट्स की जरूरत की चीजें भी जो है फिजूल खर्ची लगती हैं, और एक तरह से माबाप उनको बोज लगने लगते हैं, उन्हें ये नहीं पता है कि माँ गीले में सोती थी और बच्चे को सूखे में सुलाती थी, हर चीज का ध्यान रखती थी, वही बच्चे जब बड़े हो जाते हैं, तो माबाप को दूद में पड़ी मक्खी की तरह बाहर फेक देते हैं, अरे बेटा, दोनों बेटों ने हमें सामान की तरह बांट दिया छे मैने एक क्यां रहते, छे मैने दूसरे क्यां रहते और जब हम बीमार हुए, तो हमको घर से बाहर निकाल दिया हमारे इलाज के लिए उनके पास पैसे भी नहीं थे हमने सोचा दोनों में से कोई तो ढूनने आएगा कोई भी नहीं आया और हमारे उपर ऐसे चिलाते डाटते थे जैसे वो हमारे माबाफ हो लेकिन मैम मुझे एक बास समझने ही आ रही है कि आप बच्चों को पढ़ा भी तो सकते हो न फिर ये काम हम ऐसी जगे रहते हैं जहां बच्चों को पेरेंट्स पढ़ाई नहीं सकते हैं इतने सक्षम नहीं है मैम आपके फ्लावर कितने के होंगे फाइव एंडरेट के तो मैम इनके मैं सारे पैसे आपको दे दूँगी और आज शाम से ही आपको मेरे बच्चों को पढ़ाने के लिए आना पड़ेगा और मैं आसपास के बच्चों को पढ़ाने का भी उनके पैरेंट्स से बात कर लूँगी तो आप पढ़ाएंगे न मैम प्लीज मैम हाँ बेटा बिलकुल ठीक है हलो मम्मी कैसे हो आप मैं अच्छी हूँ मैटा मम्मी मैं आपकी अच्छी बेटी तो हूँ na आरे दुनिया की सबसे अच्छी बेटी है میरे तू ऐसा क्यों भेटा तुनों तो शादी के बाद मी मेरा इतना ध्यान रखती है मेरा क्यार करती है फिर आज ऐसी बाते क्यों कर रही हो मम्मी आपको कभी भी लगे कि मैं आपकी केर नहीं कर पा रही हूँ आपका ध्यान नहीं दे पा रही हूँ तो मुझे आप दाग देना अपने फर्स कभी मत भूलने देना हाँ बेटा, मैं ध्यान रखूंगी और तुम भी अपना ध्यान रखो और खुश रहो ठीक है मम्मी, बाई बाई बिटा आज कल बच्चे अपने पेरेंट्स को बहुत समझते हैं और उनको घर से बाहर निकाल देते हैं या ब्रधराश्रम भेज देते हैं जबकि बच्चों को पेरेंट्स कितनी कट्णाई देखकर बढ़ा करते हैं और सोचते हैं कि बुड़ापे में हमारा सहारा बनेंगे लेकिन आज कल ऐसा नहीं होता है माबाप से बढ़कर कोई नहीं हो सकता है ये हमें समझना चाहिए उनको हमेशा सम्मान और आदर देना चाहिए उनकी हर ख्वाइश को पूरा करना हमारा फर्ज होता है वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करिए धन्वाद